ऑनलाइन क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। स्टूडेंट्स, हम जैसा कि आपको पता है कि पत्र कर रहे हैं, औपचारिक पत्र हम कर रहे थे बेटे। औपचारिक पत्र में आज हम करेंगे दिल्ली नगर निगम के स्वास्थ्य अधिकारी की को क्षेत्र की गंदगी की ओर ध्यान दिलाते हुए पत्र, यानी कि जो दिल्ली नगर निगम के स्वास्थ्य अधिकारी हैं, हमें क्या करना है, उस क्षेत्र की गंदगी की तरफ ध्यान दिलाते हुए पत्र लिखना है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अब देखिए बेटे, इसमें भी मैंने आपको वही छोटी सी बार बार यही बात बोलती हूँ कि अगर विद्यार्थी कंफ्यूज हो जाते हैं, छोटे बच्चे होते हैं, तो जिस शब्द के पीछे स्वास्थ्य अधिकारी को, स्वास्थ्य अधिकारी को है तो सेवा में टॉप पर क्या जाएगा, सेवा में स्वास्थ्य विभाग अधिकारी महोदय या कुछ भी आप इसमें संबोधन करेंगे। फिर आप बताएँगे कि दिल्ली नगर निगम के इसमें क्षेत्र के, दिल्ली क्षेत्र के अंदर ऐसे गंदगी फैली हुई है कि और ध्यान दिलाते हुए पत्र, विषय में क्या चला जाएगा कि गंदगी की तरफ ध्यान दिलाते हुए पत्र। अब देखिए बेटे, करते हैं सेवा में। देखो बच्चा, यहाँ पर है सेवा में, वही बात मैंने बोली, स्वास्थ्य अधिकारी, इस शब्द के पीछे को लगा हुआ है ना, सेवा में स्वास्थ्य अधिकारी महोदय भी लिख सकते हैं। तो किसके पास लिखना है, यहाँ पर एड्रेस आप लिखेंगे, दिल्ली नगर निगम के स्वास्थ्य अधिकारी के बारे में बोला है तो हम लिखेंगे सेवा में स्वास्थ्य अधिकारी महोदय दिल्ली नगर निगम। यहाँ पर आप क्षेत्र डाल सकते हैं कि पश्चिमी क्षेत्र है या कौन सा है। राजा गार्डन नई दिल्ली, यहाँ पर आप एड्रेस में कोई भी स्टेट, कोई भी आप अपना क्षेत्र डाल सकते हो, कोई भी पता डाल सकते हो। लेकिन यहाँ पर जो स्वास्थ्य अधिकारी होगा वो कहाँ का होगा, दिल्ली नगर निगम का। ओके, क्योंकि हमें मेंशन कर रखा, अगर तो यहाँ पर होता कि स्वास्थ्य अधिकारी को पत्र के को अपने क्षेत्र की गंदगी की ओर, तो आप कोई भी चीज़ लिख देते, है ना। तो लेकिन यहाँ पर जब हमें बोला गया कि नगर निगम, तो हम सेवा में क्या लिखेंगे बेटे, यहाँ पर सेवा में स्वास्थ्य अधिकारी दिल्ली नगर निगम पश्चिम राजा गार्डन नई दिल्ली, यहाँ पर आप अपना और भी पता लिख सकते हैं। फिर से उसका संबोधन करेंगे, महोदय, मान्यवर, श्रीमान। फिर देखो बच्चा, यहाँ पर क्या बोला है कि निवेदन है, वो उससे विनती कर रहे हैं कि निवेदन है कि आजकल रघुवीर नगर के क्षेत्र, यहाँ पर आप कोई भी क्षेत्र डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ पर रघुवीर क्षेत्र ही लिखें।
तो आप क्या लिखेंगे कि <clears throat> आजकल रघुवीर नगर क्षेत्र की सफाई नियमित रूप से नहीं हो रही है। यहाँ की सफाई व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई। आप अपने शब्दों में, जैसा कि मैंने कल भी बताया था कि आपको टॉप का और बॉटम का जो एरिया है वहाँ पर वो चीज़ आपको जो मेंशन होती है, जो आपका रूल्स होते हैं उसके अकॉर्डिंग लिखना है। अदरवाइज़ आपको वाक्य सेंटेंस मेकिंग यानी कि सेंटेंस वाक्य बनाने आने चाहिए। आप इसमें बीच वाले पोर्शन में वाक्य को जोड़ते हुए अपने तरफ से लिख सकते, ज़रूरी नहीं है कि आप एज it is रटा रटाया लिखें। आप कह सकते हैं कि हमारे जो क्षेत्र है उसकी सफाई नियमित रूप से नहीं रही। जैसा कि आप सभी को पता, अगर सफाई अच्छे नियमित मीन्स सुचारू रूप से अच्छे ढंग से डेली प्रतिदिन नहीं हो रही है, नियम के अनुसार नहीं हो रही है, तो वो कहेंगे कि फिर अगर मान लो आपको भी पता है कि जैसे मान लीजिए आप गंदगी फैल गई है, ठीक है ना, गंदगी फैलेगी तो क्या होंगे, गंदगी फैल जाएंगी तो वहाँ पर वायु पर्यावरण जो वो दूषित होगा, वायु जो हवा है वो सांस लेते हैं जिस समय हम, वो भी गंदी हमारे शरीर के अंदर जाएगी, मच्छर मक्खियाँ पैदा हो जाएंगी, मच्छर मक्खियाँ पैदा हो गई तो हम क्या होंगे, बीमार पड़ जाएंगे, है ना। तो इस तरीके से उसको हमें नगर निगम के अधिकारी को बोलना है कि हमारे जो क्षेत्र है उसमें इस तरीके की बीमारी फैली है, इस तरीके की प्रॉब्लम समस्या आ रही है, तो आप कर्मचारियों को निर्देश दें, उनके खिलाफ कार्यवाही करें, जैसे वही डाकपाल वाली बात थी, तो या फिर ताकि हमारे जो शरीर है वो स्वस्थ रह सके। आजकल तो फिर ये भी जोड़ सकते हो कि मोदी जी ने भी एक स्वच्छ भारत स्वच्छ अभियान चलाया हुआ है, जिससे कि हम प्रत्येक देश का प्रत्येक नागरिक स्वस्थ रह सके। तो मेरा आपसे अनुरोध है कि हम उनके इस अभियान में साफ सफाई रखकर उनका सहयोग दें। इस तरीके से भी आप अपनी लाइनों को जोड़ सकते हैं, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो देखिए बच्चे, अब किसमें क्या लिखा हुआ है कि आजकल रघुवीर क्षेत्र की सफाई नियमित रूप से नहीं हो रही है। यहाँ की सफाई व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई है। सफाई कर्मचारी नियमित रूप से नहीं आते। देखो कि जो हम क्यों सफाई नहीं होती, क्योंकि वो आते नहीं हैं काम करने के लिए। यदि आ जाते हैं तो पेड़ के नीचे बैठकर अपना टाइम व्यतीत करके चले जाते हैं, ताश खेलने में कभी इधर उधर बैठकर, ठीक है ना। यहाँ जगह जगह कूड़े के ढेर जमा हुए, सफाई नहीं होगी तो नेचुरल सी बात है कि कूड़े के ढेर तो जमा होंगे ही होंगे। फिर कहते हैं कि सारा पर्यावरण वातावरण दूषित हो रहा है। वही बात जो मैंने आपको बोली कि अगर गंदगी होगी तो पर्यावरण प्रदूषित होगा, प्रदूषित होगा तो हमें सांस लेने में प्रॉब्लम होगी, हमारे अंदर गंदी हवा जाएगी। और फिर कहते हैं यहाँ मलेरिया, डेंगू तथा हैजा जैसी बीमारी फैलने की आशंका है। क्यों आशंका है कि अगर मान लो सफाई नहीं होगी तो मक्खी मच्छर ज़रूर बैठेंगे, और मक्खी मच्छर होंगे तो क्या होंगे, आपको मलेरिया होंगे, डेंगू होंगे, हैजा जैसी इन बीमारियों की फैलने की संभावना आपके पास, आपके शरीर के अंदर होगी। तो वो कहता है, जो ये पत्र लिख रहा है जो बंदा, वो क्या कहता है कि मेरी प्रार्थना है आपसे कि सफाई कर्मचारियों को उचित निर्देश दे दीजिए और यहाँ की सफाई व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त रखने की कृपा करें।
ठीक है? तो स्टूडेंट्स वही बात आप अपनी तरफ़ से भी लिख सकते हैं, कुछ भी ऐड कर सकते हैं। फिर लास्ट में आप लिख देंगे भवदिया धुअल बंसल। यहाँ पर आप अपना कोई भी एड्रेस दे सकते हो, यहाँ पर आपको कोई बंदिश नहीं है। लेकिन स्टार्टिंग में स्टूडेंट्स बार बार मैं आपको बोल रही हूँ बच्चे, जिस बच्चे को करने में प्रॉब्लम होती है लेटर को स्टार्ट करने में तो वो बच्चा देखो, यहाँ से देखो बेटे कि मैंने आपको एक छोटी सी ट्रिक बताई, जिस भी शब्द के पीछे को लगा होता है वही हम टॉप में लगाते हैं। तो किसके पीछे लगा? स्वास्थ्य अधिकारी को पत्र लिखना है, ठीक है ना बेटा। तो यहाँ पर हमने सेवा में यानी कि टॉप में क्या डाला? स्वास्थ्य अधिकारी। यहाँ पर दिल्ली नगर निगम क्यों डाला? क्योंकि हमें मेंशन है। अगर यहाँ पर कोई और स्थान का नाम होता तो हम वहाँ पर वो लिखते हैं। अदरवाइज अगर ये होता कि स्वास्थ्य अधिकारी अपने क्षेत्र के स्वास्थ्य अधिकारी को अपने क्षेत्र की गंदगी की तरफ ध्यान दिलाते हुए पत्र लिखना है, तो भी हम यहाँ पर कुछ भी एड्रेस लिख सकते थे, ठीक है बेटे। तो स्टूडेंट्स ये देखो मैं आपको दिखा दे रही हूँ, छोटे बच्चे हैं, अगर मैं कोशिश करना वाक्य बना करके आप अपने आप लिखें, अदरवाइज़ फिर भी जो बच्चा नहीं लिख सकता, नहीं कर सकता है, तो मैं आपको यहाँ पर क्लियरली दिखा दे रही हूँ। ये देखिए, तो आप इसमें से आप इसकी सहायता से अपने फेयर नोटबुक में इस काम को लिखिए, इस पत्र को लिखिए और याद करिए, ठीक है बेटा। आपका दिन शुभ रहे। आप उम्मीद करती हूँ कि आप अपने घर में रहकर सुरक्षित अपने आप को सुरक्षित रखें। Thank you.